जोहार साथियों, STUDYwithSURAJ के YouTube चैनल के ऊपर आप सभी लोगों का स्वागत है। डिस्कस करने वाले हैं आज हम लोग 16 और 17 जनवरी के उन महत्वपूर्ण न्यूज़ को जो आपके करंट अफेयर्स सेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। साथ ही साथ सबसे पहले तो हम लोग न्यूज़ को डिटेल में डिस्कस करेंगे, फिर देखेंगे उन प्रॉपर न्यूज़ से कैसे कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक के ऊपर आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो डिस्कस करेंगे TRI, tribal research institute, जो रामदयाल मुंडा जी के नाम पर रखा गया है। उस ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा झारखंड में 3 समुदाय के ऊपर स्टडी कराया जाएगा। जानेंगे वो कौन से समुदाय हैं। साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे कि उसी के आधार पे झारखंड सरकार बाद में ये फैसला लेगी कि उन्हें एसटी में शामिल करना है या नहीं। इसके बारे में डिटेल में भी हम लोग डिस्कस करने आएंगे। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे रांची के जो मौसम विज्ञान केंद्र है, रांची के मौसम विज्ञान केंद्र को भारत में सबसे बेस्ट मौसम विज्ञान केंद्र का अवार्ड दिया गया है। क्यों दिया गया है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। और फिर देखेंगे एफएमडी और ब्रुसेलोसिस, ये दो ऐसी बीमारियां हैं जो हमारे दुधारू पशुओं में होती है, कैटल्स में होती हैं। ये कैसे हमारे दुधारू पशु को उनके उत्पादन मतलब कि जो मिल्क प्रोडक्शन है उसमें डिस्टर्ब करती है। और एक वैक्सीनेशन ड्राइव चलाया जा रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, राज्य सरकार की मदद से, और इसे काफ़ी त्वरित तरीके से चलाया जा रहा है, काफ़ी इसमें जल्दी जल्दी काम किया जा रहा है ताकि इस वैक्सीनेशन प्रोग्राम को जल्द से जल्द पूरा किया जा सके। इसके लिए डेडलाइन फिक्स किया गया है 31 जनवरी। तो इसके बारे में भी हम लोग डिटेल में जानेंगे ये न्यूज में क्यों रहा है। फिर हम लोग जानेंगे CPCB, central pollution control board ने एक रिपोर्ट पब्लिश की है, किसके संबंधित, तो नदियों के संबंधित, जिसमें झारखंड के भी नदियों को शामिल किया गया है। तो झारखंड के 20 नदियों को इसमें शामिल किया गया था, टोटल 20 रिवर्स को इसमें शामिल किया गया था। तो उनके बारे में भी रिपोर्ट जो पब्लिश की गई है उसमें 20 में से 9 नदी को प्रदूषण युक्त बताया गया है। तो इसके बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे। पर्यावरण के दृष्टिकोण से ये जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके JPSC एग्जाम के लिए भी और JSSC एग्जाम के लिए भी। और आप सभी को पता है एनवायरनमेंट और इकोलॉजी से आजकल एग्जाम में वेटेज काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर हम लोग देखेंगे संथाल समाज द्वारा कफन पर रोक लगा दिया गया है 3 जिलों में, प्रमुख रूप से हजारीबाग, उसके बाद आपका बोकारो और रामगढ़। तो ये जो 3 जिले हैं, इन 3 जिलों में संथालियों की मीटिंग हुई थी और क्या-क्या बातें हुई वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। ये रिलीजियस क्षेत्र में जो सुधार हो रहे हैं उससे संबंधित हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट सुधार है। फिर मैं बताऊंगा आप लोगों को हमारे जो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी हैं उन्होंने अभी जो है हाल ही में खतियान जोहार यात्रा का दूसरा फेज शुरू किया है और इसमें ये छः जिलों के ऊपर विजिट करने वाले हैं। कौन से छः जिले हैं उसके बारे में बताएंगे, साथ ही साथ और इससे एक जुड़ा इंपॉर्टेंट न्यूज है वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। फिर मैं बताऊंगा ऑक्सफॉम, अभी ऑक्सफाम ने जो है एनुअल इनइक्वलिटी रिपोर्ट जारी की है, उसमें क्या-क्या प्रमुख बातें हैं, नेशनल एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके साथ ही साथ इसमें कई सारी चीज़ें हम लोगों को जानने को मिलेगी भारत के बारे में। और उसके बाद मैं डिस्कस करूंगा क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड जो अभी हाल ही में दिया गया है आर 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 मूवी का नाटू नाटू सॉन्ग को, तो इसके बारे में भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए अपने डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं आज का पहला न्यूज। पहला न्यूज है T R I tribal research institute जो रामदयाल मुंडा जी के नाम पे रखा गया था। रामदयाल मुंडा ध्यान होगा 2010 में इन्हें पद्मश्री दिया गया था। बहुत ही ख्याति प्राप्त झारखंड के व्यक्ति हैं जिनका देहांत हो गया, ठीक है। ध्यान रखिएगा टी आर आई के द्वारा न्यूज क्या है, टी आर आई के द्वारा झारखंड के तीन समुदायों के ऊपर स्टडी कराया जाएगा। कौन कौन से समुदाय हैं मैं बता देता हूँ, पहला, दूसरा, तीसरा। पहला नंबर में है वैरागी समुदाय, ठीक है। दूसरा है आपका लोधा या लोधी समुदाय, लोधा या लोधी समुदाय बोलते हैं। उसके बाद तीसरा जो समुदाय है वो है आपका पारधी समुदाय, पारधी समुदाय। ये जो तीन समुदाय हैं इनके ऊपर डिटेल स्टडी कराई जाएगी। ध्यान रखिएगा ये कहीं ना कहीं जंगलों में निवास करते हैं या फिर ये आदिम या फिर पिछड़े हुए हैं, तो इनके ऊपर स्टडी कराया जाएगा और फिर इनके ऊपर जो स्टडी होगा उसी के आधार पे इन्हें एसटी में शामिल करना है या नहीं करना है ये डिसीजन लिया जाएगा। किसके द्वारा? झारखंड सरकार के द्वारा। तो देखिए वैरागी की बात करें तो थोड़ा सा ये हिंदुत्व की तरफ झुका हुआ एक समुदाय है जो प्रमुख रूप से वैष्णव धर्म मानता है, ठीक है। वैष्णव धर्म के तरफ झुका हुआ है, थोड़ा सा इंक्लाइंड है, ठीक है। वहीं हम लोग बात करें लोध या लोधी की, तो लोध या लोधी समुदाय की बात करें तो इसके बारे में डिटेल में मैं आप लोगों को बताता हूँ। काफ़ी मैंने इसके बारे में पढ़ा और क्या-क्या जानकारियाँ मैं कलेक्ट कर पाया मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। सबसे पहले अंग्रेजों ने, ध्यान रखिएगा, अंग्रेजों ने एक एक्ट बनाया था जिसका नाम था क्रिमिनल ट्राइब एक्ट। क्या नाम था? क्रिमिनल ट्राइब एक्ट। कब बना था? 1871 में। ये एक्ट इसलिए बनाया गया था ना क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी ट्राइब इंडिया में निवास करते थे, भारत में निवास करते थे, जो हिंसक प्रवृत्ति के थे, जो काफ़ी ज़्यादा हिंसक हो जाते थे, ठीक है। तो इन्हीं की पहचान के लिए ये जो एक्ट है इनको कंट्रोल करने के लिए ये एक्ट बनाया गया था। लेकिन जब भारत आज़ाद हुआ भारत आज़ाद हुआ कब? उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो उन्नीस सौ उनचास में पहली बार बॉम्बे हाई कोर्ट, ध्यान रखिएगा, बॉम्बे हाई कोर्ट के द्वारा एक समिति बनाई गई और उस समिति के तीन मेंबर, ध्यान रखिएगा ये जो तीन मेंबर है महत्वपूर्ण मेंबर हैं, कौन कौन? बीजी खेर, बीजी खेर, मोरारजी देसाई, ये तो काफ़ी फेमस है मोरारजी देसाई, और गुलजारी लाल नंदा, गुलजारी लाल नंदा, ये जो तीन लोग हैं इनके सहयोग से एक कमेटी बनाई गई और ये जो क्रिमिनल ट्राइब एक्ट है इसमें संशोधित करके एक लिस्ट बनाए जाने की डिमांड की गई, जिसमें सभी जितने भी आपके क्रिमिनल ट्राइब या फिर क्रिमिनल प्रवृत्ति के जो ट्राइब्स हैं जो काफ़ी ज़्यादा हिंसक हैं उनकी एक लिस्ट बनाए जाने की डिमांड की गई। और उसी लिस्ट के आधार पे मैं वो एक अभी रिपोर्ट आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं, उसी लिस्ट के आधार पे लोधा और लोधी ट्राइब को जो है डी नोटिफाइड ट्राइब के रूप में दर्जा दिया गया झारखंड का, झारखंड के डी नोटिफाइड ट्राइब के रूप में दर्जा दिया गया। और यहाँ पे ये जो रिपोर्ट है इसे फिर से रिवाइज किया गया किसके द्वारा, तो रेंकी कमीशन के द्वारा। रेंकी कमीशन ध्यान रखिएगा 2008 में रेंकी कमीशन बनाया गया था और उसी के द्वारा जो है ये कंप्लीट लिस्ट जो है वो जारी किया गया था, जिसमें आप देख सकते हैं लोधा या लोधी समुदाय को D notified tribe of Jharkhand के रूप में स्टेटस प्रदान किया गया था। और यहाँ पे आप रेफरेंस अगर देखेंगे, ये मैं पूरा पीडीएफ अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो मैं ग्रुप में डाल दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप में, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर STUDYwithSURAJ डायरेक्ट आप सर्च करेंगे ना टेलीग्राम पे तो वहाँ पर भी मिल जाएगा। ये पीडीएफ मैं डाल दूंगा, आप लोग पढ़ सकते हैं इजीली। तो ये चीज़ है, ठीक है। उसके बाद जो है ये किस प्रकार का लिस्ट था, तो इसमें देखिए झारखंड में और इसके साथ ही साथ भारत में या फिर पूरे विश्व में जो आदिवासी समुदाय है ना, अलग-अलग प्रकार के मिलते हैं। जैसे एक होता है आपका एक जगह फिक्स्ड, ठीक है, जैसे कि झारखंड में उरांव या फिर आपको मिलेगा संथाली, ठीक है। फिर होते हैं नोमैडिक, मतलब खाना बदोश टाइप के, तो जो खाना बदोश टाइप के होते हैं उन्हें कहता है नोमैडिक, ठीक है, मतलब कोई घर द्वार नहीं। और एक होता है सेमी नोमैडिक, जो कुछ समय तक एक स्थान पर रहते हैं फिर दूसरे स्थानों पर चले जाते हैं। तो इन्हीं की एक डिटेल लिस्ट बनाई गई थी। और ये जो कमेटी है रेंकी कमेटी, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा, रेंकी कमीशन 2008 में आया था, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अब हम लोग बात करते हैं एक तीसरा जो आपका समुदाय है जो है पारधी समुदाय। पारधी समुदाय के मैं के बारे में जब मैंने स्टडी किया तो ये पता चला कि भारत में सबसे ज़्यादा पारधी समुदाय 90% जो है वो महाराष्ट्र में रहते हैं। कहाँ रहते हैं? तो महाराष्ट्र में। साथ ही साथ ये और कहाँ कहाँ मिलेंगे? गुजरात में मिलेंगे, छत्तीसगढ़ में मिलेंगे, एमपी में मिलेंगे और कर्नाटका में मिलेंगे। और इन पांच राज्यों में ध्यान रखिएगा इन्हें एसटी का जो है दर्जा प्राप्त है। कहीं कहीं इन्हें इनकी जो एक ब्रांच है उनको ओबीसी का भी दर्जा दिया गया है और एक और ब्रांच है उसको एससी का भी दर्जा दिया गया है, लेकिन इनकी जो सबसे मेन ब्रांच है वो एसटी के रूप में अलग-अलग राज्यों में रजिस्टर्ड हैं, नोटिफाइड हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब देखते हैं झारखंड में इनके लिए क्या स्टडी रिजल्ट निकलता है और झारखंड सरकार क्या निर्णय इस पर लेती है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा।
और अवेयरनेस के हिसाब से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब चलिए हम लोग बात करते हैं मौसम विज्ञान केंद्र की। रांची का जो मौसम विज्ञान केंद्र है उसको पूरे देश में सर्वश्रेष्ठ मौसम विज्ञान केंद्र का अवार्ड मिला है। क्यों मिला है? देखिए, मिला इसलिए है ना, इन्होंने जो है मैसेज दिखाने के लिए साइन बोर्ड लगाया है और उस साइन बोर्ड का क्या नाम है? Variable message, variable message sign board. और यहाँ पे क्या होता है, तो यहाँ पे ये शो करते हैं सूर्योदय का समय, सूर्यास्त का समय और क्लाइमेट या फिर जो भविष्यवाणी है, वर्षा होगी नहीं होगी, बादल छाए रहेंगे, इन सब चीज़ें जो हैं इन साइन बोर्ड्स के ऊपर अच्छे से दिखाई जाती है और इसी के लिए जो है इन्हें बेस्ट मौसम विज्ञान केंद्र के रूप में चुना गया है और इन्हें अवार्ड दिया गया कब? अड़तालीसवें मौसम विज्ञान केंद्र स्थापना दिवस के अवसर पर। किसके द्वारा? तो जितेंद्र सिंह के द्वारा। जितेंद्र सिंह है कौन? जितेंद्र सिंह है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय में मंत्री हैं, स्वतंत्र प्रभार मंत्री हैं, स्वतंत्र प्रभार, ध्यान रखिएगा। इनके द्वारा ये अवार्ड दिया गया। और साथ ही साथ अभी मैं बता रहा हूँ, रांची मौसम विज्ञान केंद्र एक और काम कर रहा है, ये लगा रहे हैं Doppler radar. Doppler radar, Doppler radar से क्या होगा ना, ये डॉपलर रडार अपने चारों ओर सौ किलोमीटर, सौ किलोमीटर रेडियस तक बहुत एक्यूरेट भविष्यवाणी करेगा। किसके लिए? ओलावृष्टि के लिए। जो ओलावृष्टि होती है उसके लिए ये काफ़ी ज़्यादा नुकसान देता है किसानों को, तो उनको अवेयर करेगा। उसके बाद जो बादल गरजते हैं, जो बिजली गिरती है, उसके लिए भी अलर्ट देगा। और इन सब चीज़ों से जो है लोगों को काफ़ी ज़्यादा मदद पहुंचने वाली है। तो रांची मौसम विज्ञान केंद्र काफ़ी अच्छा काम कर रहा है इस दिशा में, इसलिए इसे बेस्ट मौसम विज्ञान केंद्र का अवार्ड मिला है पूरे भारत में, ध्यान रखिएगा। अब चलिए हम लोग बात करते हैं F M D, foot and mouth disease important है, और ब्रुसोलोसिस डिजीज, ध्यान रखिएगा। F M D, foot and mouth disease, ये होता है वायरस के द्वारा, और ये जो ब्रुसोलोसिस होता है ये होता है बैक्टीरिया के द्वारा। और इन दोनों से बचने के लिए एक वैक्सीन तैयार किया गया है और इसे यही वैक्सीन अभी प्रोजेक्ट स्तर पे मतलब काफ़ी फास्ट तरीके से, काफ़ी तेज़ी से जो है लगाया जा रहा है। इकतीस जनवरी इसकी डेडलाइन तय की गई है। ये तो हो गया नॉर्मल बात। न्यूज में क्यों आया वो आप समझिए। न्यूज में आया इसलिए क्योंकि कुछ ऐसे लोग थे जो इस काम में बहुत ही ढिलाई से काम कर रहे थे। तो झारखंड सरकार की एक एजेंसी है झारखंड स्टेट, मैं यहाँ पे कोई कोई चीज़ लिख देता हूँ, Jharkhand state implementing agency, implementing agency, तो ये जो एजेंसी है ये क्या कर रहा है, ये मॉनिटर कर रहा है और देख रहा है कि कौन से ऐसे लोग हैं जो प्रमुख रूप से काम नहीं कर रहे हैं। और ये वैक्सीन लगाने का काम किसको दिया गया है, तो जो कृत्रिम गर्भाधान केंद्र होता है ना, कृत्रिम गर्भाधान केंद्र, उसमें जो काम करते हैं उनको जो है वैक्सीन लगाने का काम दिया गया है। और ये साफ तौर पे बोला गया है कि अगर 31 जनवरी से पहले ये काम नहीं होता है तो फिर उनको कार्यमुक्त कर दिया जाएगा। तो इसलिए 100% जो है वैक्सीनेशन करना ज़रूरी है हमारे कैटल्स का, हमारे जो दुधारू पशु हैं उनको, क्योंकि ये जो बीमारी है इनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है और इनके मिल्क प्रोडक्शन में काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट होता है। इसीलिए जो है ये न्यूज में आया, चर्चा में आया, ध्यान रखिएगा। अब हम लोग बात करते हैं सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो सीपीसीबी है उसका एक रिपोर्ट पब्लिश किया गया, किसके ऊपर, तो नदियों के ऊपर। ध्यान रखिएगा पूरे भारत में 2108 नदियों की जांच की गई, लेकिन इसमें से झारखंड की 20 नदियों का सैंपल लिया गया, 20 नदियों की जांच की गई और 9 के बारे में रिपोर्ट पब्लिश की गई। इन 9 नदियों में, इन 9 नदियों में सबसे जो ज़्यादा प्रदूषित नदी है वो प्रदूषित नदी निकला हरमू नदी। हरमू नदी रांची में बहता है, ध्यान रखिएगा। हरमू एक स्थान का भी नाम है, हरमू हाउसिंग कॉलोनी बहुत बड़ा हाउसिंग कॉलोनी है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। अब देखिए हरमू नदी तो सबसे ज़्यादा प्रदूषित है, इसका जो बीओडी है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है, जिसको हम, हम लोग एज ए मेजरमेंट यूज करते हैं प्रदूषण के लिए, तो इसका बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड जो है वो 10.1 है। नॉर्मली जो साफ नदियां होती हैं उनमें बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड होता है 3, इसका है 10.1, मतलब कि बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और वहीं अगर बात करते हैं स्वर्णरेखा क्या, तो इसका स्वर्णरेखा जो नदी है जो रांची से ही होकर बहती है और आगे काफ़ी लंबी नदी है, ठीक है, तो ये जो है इसका बीओडी रहा 10, मतलब ये भी काफ़ी ज़्यादा प्रदूषित है। बाकी कौन-कौन सी नदियों के बारे में रिपोर्ट पब्लिश की गई वो मैं बता देता हूँ। स्वर्णरेखा, हरमू, खरकई, खरकई वही जमशेदपुर वाला, जुमार नदी, जुमार नदी रांची से ही होकर बहती है, बूटी एक स्थान है, बूटी मोड़ उधर से, ठीक है। फिर गरगा, बोकारो, कतरी, दामोदर और कोयना नदी, ये 9 नदियों को शामिल किया गया, इनकी रिपोर्ट पब्लिश की गई जो प्रदूषण से ग्रसित हैं, ध्यान रखिएगा इसको। साथ ही साथ और क्या ध्यान रखना है, दो जो आपका सीपीसीबी है, ठीक है, CPCB central pollution control board, ये केंद्र सरकार के अधीन एक बोर्ड है जो प्रमुख रूप से पॉल्यूशन से जुड़े हुए चीज़ों को नियंत्रित करता है। अब मैं यहाँ पे जो चीज़ बता रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट है। एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल स्थापना कब हुआ था, 2010 में। इन्होंने क्या किया था, 2022 में बालू के अवैध खनन को प्रतिबंध लगाने के लिए और साथ ही साथ मिट्टी के कटाव को रोकने के लिए मानसून के समय में झारखंड में बालू के उठाव को बंद कर दिया था।
एनजीटी के ही निर्देश पे इन्हीं नदियों को फिर से जीवित रखने के लिए कमेटी बनाई जाएगी एनजीटी के सुपरविजन में। और ये जो एनजीटी के सुपरविजन में एनजीटी के लोग रहेंगे और कौन रहेगा, तो स्टेट की कमेटी और सेंट्रल गवर्नमेंट की कमेटी दोनों साथ में मिलकर एनजीटी के सुपरविजन में काम करेगी और इन नदियों को फिर से जीवित करने के लिए इनिशिएटिव उठाएगी और काम करेगी। ध्यान रखिएगा एनजीटी के सुपरविजन में। तो ये जो प्रमुख चीज़ें हैं ध्यान रखिएगा, इससे इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आप लोगों से पूछा जा सकता है। अब चलिए देख लेते हैं संथाल समाज के द्वारा कफन पर रोक लगाया गया है तीन जिलों पे। ध्यान रखिएगा ये जिले कौन कौन से हैं, एक है आपका रामगढ़, दूसरा है आपका हजारीबाग और तीसरा है बोकारो। इनके तीन जिलों में जो है जो भी संथाल समुदाय के लोग हैं वो मिले कहाँ पे, भुरकुंडा में। भुरकुंडा कहाँ, रामगढ़, ठीक है, रामगढ़ में मिले और इन्होंने मीटिंग की कि अब यदि किसी संथाली व्यक्ति की अगर मृत्यु हो जाती है तो इन्हें कफन सिर्फ इनके गोतिया, गोतिया पता ही होगा जो खानदानी लोग होते हैं वो देंगे और साथ ही साथ घर के लोग देंगे, बाकी जो भी लोग बाहर से आएंगे वो कफन लेकर नहीं आएंगे। परिवार को आर्थिक मदद करने के लिए उस कफन के बदले जो भी बन पड़ता है वो देंगे। ध्यान रखिएगा कफन लेके नहीं आना है, बल्कि आर्थिक सहायता देने के लिए उस परिवार को लोग मदद के स्वरूप जो कुछ देना होगा वो देंगे। तो ये एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है, मुझे जहाँ तक लगता है, मेरा सोच के अकॉर्डिंग जो है ये एक बहुत ही पॉजिटिव थिंकिंग है और इससे उनको मदद मिलेगी जो जो आखिरी के क्रियाक्रम होते हैं उनके, उनको भी करने के लिए उनके पास पैसे नहीं होते हैं। तो ये काफ़ी चीज़, काफ़ी एक पॉजिटिव चीज़ है और इससे कई सारे लोगों को बेनिफिट भी मिलेगा। तो ये एक पॉजिटिव इनिशिएटिव है, मैं इसकी काफ़ी सराहना करता हूँ, ठीक है। अब देखिए खतियानी जोहार यात्रा हमारे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी ने शुरू कर दिया है और ये छः जिले जाने वाले हैं, कोडरमा, गिरिडीह, सिमडेगा, चाईबासा, सरायकेला, जमशेदपुर। चलिए ये तो हो गया पॉलिटिकल चीज़, ठीक है ना। यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है वो मैं बता दूं। जब ये कोडरमा जाएंगे ना तो अभरक, जिसे लोकल भाषा में ढिबरी कहा जाता है, अभरक लोकल भाषा में ढिबरी, ढिबरी का फिर से वैध मतलब कि लीगल व्यापार शुरू होने वाला है, ठीक है। और इसी का उद्घाटन करेंगे हमारे जो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी हैं इनके द्वारा। और फिर से जो है कोडरमा, हजारीबाग, गिरिडीह क्षेत्र में अभरक का व्यापार शुरू हो सकता है, अभरक का काम शुरू हो सकता है, जो काफ़ी बड़ी बात है क्योंकि एक समय में काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे सफ़र कर रहे हैं, अच्छे से बिजनेस वहाँ पे नहीं हो पा रहा है। तो इसके वजह से जो है अब झारखंड स्टेट का जो सरकारी कंपनी है J S Jharkhand state mineral development authority, ये जो है प्रमुख रूप से अब काम करेगा इस अभ्रक या ढिबरी का व्यापार करने में। तो ये चीज़ें आप इंपॉर्टेंट रखिएगा। इसमें ये जो आपको जिला नहीं याद रखना है, कोडरमा में जो ये काम हुआ है अभ्रक के लिए, बस ये ध्यान रखना है और कुछ नहीं ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं ऑक्सफाम की। ऑक्सफाम जो है वो क्या है, तो यूके बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है जो इस तरह की इनइक्वालिटी रिपोर्ट हर साल निकालता है। तो अब जो है ये रिपोर्ट इतना चर्चा में क्यों आ गया है, सब तरफ इसकी बात हो रही है, चर्चा में इसलिए आ गया ना क्योंकि इसमें असमानता साफ तौर पर दिखाई दे रही है आर्थिक स्तर पर। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं कैसे बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ गया है भारत में पूंजीपतियों और एक आम इंसान के बीच। ध्यान रखिएगा, भारत में सिर्फ एक प्रतिशत पॉपुलेशन के पास भारत की चालीस प्रतिशत संपत्ति है। एक परसेंट पॉपुलेशन के पास भारत की चालीस प्रतिशत संपत्ति है। और यहाँ पे ये भी ध्यान रखिएगा महिला और पुरुष में कितना डिफरेंस है। तो महिला और पुरुष में अगर बात करें तो महिला एक रुपये में से तिरसठ पैसे ही कमाती है। अभी भी अभी भी जो है जेंडर इनइक्वालिटी काफ़ी ज़्यादा है। मेल अगर एक रुपये कमाता है तो फीमेल तिरसठ पैसे ही कमाती है। दूसरी चीज़, कास्ट आधारित भी यहाँ पे सैलरीज वगैरह में काफ़ी डिवीजन है। जैसे एक दलित या फिर एक एसटी या फिर ओबीसी को जो सैलरी मिलती है वो एक संपन्न समाज का जो व्यक्ति है उससे उसको पचास प्रतिशत या पचपन प्रतिशत तक ही सैलरी मिलती है। मतलब एक संपन्न परिवार में जो उच्च वर्ग में बैठा हुआ व्यक्ति है उसे अगर सौ रुपये मिल रहे हैं तो इसे पचास या पचपन रुपये ही सैलरी दी जाती है। तो ये सब जो डिफरेंस है यही बताता है ऑक्सफाम। ध्यान रखिएगा, ऑक्सफाम इनइक्वालिटी रिपोर्ट में इस बार एक खास जो है वह मतलब कि एक सेंटेंस कह सकते हैं वो यूज किया गया है, survival of richest, richest, survival of richest. ये ध्यान रखिएगा। हम लोग जानते हैं सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, लेकिन भारत के केस में है सर्वाइवल ऑफ रिचेस्ट। मतलब कि इंडिया में सर्वाइव कौन करेगा, जो रिच रहेगा, और जो धीरे धीरे और गरीब होते जा रहा है उसकी जो एग्जिस्टेंस है उसके ऊपर भी खतरा आ सकता है, मतलब उसको ज़्यादा सफ़र करना पड़ेगा, रिपोर्ट यही कहना चाहती है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड जो है वो दिया गया है आर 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 मूवी की नाटू नाटू को। इसको इससे पहले गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी दिया जा चुका है, गोल्डन ग्लोब अवार्ड, ठीक है, ध्यान रखिएगा, फॉर बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग। और यहाँ पे ये जो critics choice award for song, for song दिया गया है, और ये जो अवार्ड है उन्नीस सौ अंठानबे से दिया जा रहा है सॉन्ग के लिए। ध्यान रखिएगा, इस प्रॉपर क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड की शुरुआत पहले हुई है, लेकिन सॉन्ग के लिए उन्नीस सौ अंठानबे से दिया जा रहा है, ये चीज़ क्लियर रहे, ठीक है। और आर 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 के नाटू नाटू सॉन्ग को दिया गया है। और ये जो अवार्ड है ये किसके द्वारा, दो देश के द्वारा दिया जाता है, यूएसए और कनाडा के द्वारा। यूएसए और कनाडा के द्वारा ये जो अवार्ड है ये दिया जाता है, इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। और उसके बाद एक और चीज़ है मिस यूनिवर्स।
मिस यूनिवर्स बन गई हैं कौन? Are Bonnie Gabriel. Are Bonnie Gabriel जो हैं वो बन गई हैं, यूएसए की हैं, ये खासतौर से यूएसए की हैं और ये बन गई हैं मिस यूनिवर्स। और इसका आयोजन भी यूएसए में ही हुआ था, लुजियाना, लुजियाना प्रांत यूएसए में है, वहाँ पे जो है मिस यूनिवर्स की आयोजन की गई थी और ये इन्होंने जीता है। भारत से बात करें तो कौन थे? तो भारत के तरफ से दिविता रॉय ने जो है रिप्रेजेंट किया था इंडिया को, लेकिन वो आगे स्थान नहीं बना पाई और बाहर हो गई टूर्नामेंट से। तो इस तरह से मिस यूनिवर्स ध्यान रखिएगा, आर बोनी गैब्रियल, ठीक है, ये थी। और यहाँ पे एक चीज़ और डिस्कस करना चाहूँगा, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आईपीएल वीमेंस। आईपीएल वीमेंस की बात करें तो इसका ऑक्शन हो गया है मीडिया राइट्स के लिए और मीडिया राइट्स जीता है वायकॉम एटीन ने। वायकॉम एटीन ये इन्होंने जीता है मीडिया राइट्स आईपीएल वीमेंस के लिए, ठीक है। और पर मैच सात पॉइंट जीरो नौ करोड़, सात पॉइंट जीरो नौ करोड़ रुपए चार्ज किया जाएगा, वायकॉम एटीन जो है चार्ज करेगी, ठीक है। मतलब कि इतने पैसे देगी सात पॉइंट जीरो नाइन करोड़ किसको, जो आईपीएल का एडमिनिस्ट्रेशन है उसको, किसके द्वारा, वायकॉम एटीन के द्वारा। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। टोटल अगर हम बात करें कितना पैसा मिलेगा, टोटल इससे पैसा मिलने वाला है नौ सौ इक्यावन करोड़। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो चलिए आज के डिस्कशन इतना ही, इतना ही रहेगा, ठीक है ना। आगे आने वाले सेशन में और कई सारे न्यूज़ को हम लोग डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।